नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल में आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है फुहार हिंदी पाठ्यपुस्तक। forever publication वालों की बुक है। Class 6 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर 1 आपकी अध्यापिका आज प्रस्तुत करने जा रही है। बच्चों, अगर आपके ब्रदर सिस्टर क्लास 7 8 में पढ़ते हैं और उनको भी फुहार हिंदी पाठ्यपुस्तक लगी हुई है तो वो भी मेरे चैनल पर अपलोडेड है। आज इस वीडियो में इतने ऊँचे उठो, इतने ऊँचे उठो कविता की easy explanation solve book exercise के साथ आपको मिलेगी। आइए पाठ शुरू करते हैं। इतने ऊँचे उठो। बच्चों, ये कविता किसके द्वारा रचित है आपको पता होना चाहिए, द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी के द्वारा। जी हाँ, हिंदी के साहित्यकार थे ये और इन्होंने बाल साहित्य पर कम से कम 26 पुस्तकें लिखी हैं, जिसके कारण बच्चों के गांधी भी कहलाते हैं ये। द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी का जन्म 1 दिसंबर 1916 को रोहता गांव जिला आगरा में हुआ था। इनकी शिक्षा भी बच्चों आगरा में ही हुई थी। इनकी मृत्यु 21 अगस्त 1998 को हो गई थी। तो आइए द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी द्वारा रचित कविता इतने ऊँचे उठो को समझते हैं कि कवि ने इस कविता में आखिर क्या कहना चाहा है। <clears throat> सबसे पहले कविता पढ़ने से पहले हमें सभी के साथ बिना किसी भेदभाव के मिलजुल कर रहना चाहिए, कवि यही कहना चाह रहे हैं। इसके साथ ही अपने जीवन को उन्नतशील बनाने के लिए प्रयास करते रहना चाहिए, यानी कि लाइफ में प्रोग्रेस के लिए हमें हमेशा प्रयत्न करते रहना चाहिए। कविता परिचय। प्रस्तुत कविता में ये बताया गया है कि हमें जाति, धर्म, संप्रदाय इत्यादि संकीर्णताओं से ऊपर उठकर मानव कल्याण के लिए समर्पित हो जाना चाहिए। मतलब हमें कास्ट सिस्टम में नहीं पढ़ना चाहिए, हमें किसी भी प्रकार के कास्ट सिस्टम में ना पढ़कर जो भी मानव कल्याण के लिए उचित हो कुछ ऐसे कार्य करने चाहिए, कवि यही कहना चाह रहे हैं। चर्चा के अंतर्गत आप कैसे कामों के द्वारा स्वयं को ऊंचा उठा सकते हैं बच्चों? हम अच्छे काम करके स्वयं को ऊंचा उठा सकते हैं। अब वो अच्छे काम का कंपैरिजन किस किस के साथ कवि ने किया है, आइए देखते हैं। इतने ऊँचे उठो कि जितना उठा गगन है, देखो इस सारी दुनिया को एक दृष्टि से, सिंचित करो धरा समता की भाव वृष्टि से। तो इसमें गगन, गगन किसे कहा है? आसमान को। दृष्टि नजर है ना, सिंचित का मतलब सिंचाई करना और वृष्टि का मतलब वर्षा। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर? इतने ऊँचे उठो कि जितना उठा गगन है। तो कवि कहना चाह रहे हैं कि जिस प्रकार आसमान है तो आप भी अपने आप को आसमान के जितना ऊंचा उठाओ। क्यों? क्योंकि आसमान से अगर हम कोई चीज़ देखते हैं तो सारी दुनिया आसमान से हमें एक जैसी दिखती है। तो आप भी अपने विचारों को इतना विस्तार दीजिए कि सभी लोग आपको एक समान दिखे।
तो इतने ऊँचे उठो कि जितना उठा गगन है। कवि यही कहना चाह रहे हैं कि जिस प्रकार आकाश की ऊंचाई असीमित है, अनलिमिटेड है, उसी तरह आप भी अपने आदर्श, आप भी अपने कर्मों को उतना ही उत्तम बनाइए। देखो इस सारी दुनिया को एक दृष्टि से, आप इस पूरी दुनिया को एक नजर से देखो और वो भी समान रूप से देखो। ओके, सिंचित करो धरा समता की भाव वृष्टि से। जिस प्रकार वर्षा सभी के ऊपर समान रूप से होती है, वो जात पात नहीं देखती वर्षा कि होने के लिए गरीब के घर में नहीं पड़ रही हूँ, अमीर के घर पे ही पड़ रही हूँ, ठीक है। तो उसी प्रकार कहता है जिस प्रकार वर्षा सबके ऊपर समान रूप से होती है, उसी तरह हमें भी सभी के साथ समान रूप से व्यवहार करना चाहिए। अपना बिहेवियर जो है हमें सबके प्रति एक जैसा रखना चाहिए। जाति भेद की, धर्म वेश की, काले गोरे रंग द्वेष की ज्वालाओं से जलते जग में। तो जाति भेद की, अब जाति का मतलब क्या हो गया? जो भी कास्ट होती है, है ना। उसके बाद वेश का मतलब क्या हो गया? वेशभूषा। द्वेष का मतलब क्या हो गया? भेदभाव। शीतल का मतलब क्या हो गया? ठंडा, है ना। ठंडा तो अभी शीतल बहो मैंने लाइन पढ़ी नहीं थी, फिर भी आपको बता दी है शीतल का मतलब क्या है। तो कवि क्या कहना चाह रहे हैं? जाति भेद की, धर्म वेश की। अब जाति भेद का मतलब हो गया इस समाज में जो भी कास्ट सिस्टम है, धर्म भेद है, रंग भेद है, वेशभूषा भेद है, तो इस समाज में जाति, धर्म, वेशभूषा, काले गोरे रंग जैसी अनेक विषमताओं की ज्वालाओं से लोगों में क्या भरा हुआ है? द्वेष की भावना भरी हुई है। द्वेष की जो भावना लोगों में फैल रही है वो क्यों फैल रही है? जाति के कारण, धर्म के कारण, वेशभूषा के कारण, काले गोरे रंग के कारण। इन सब की विषमताओं की ज्वालाओं से लोगों में द्वेष की भावना फैल रही है। ज्वालाओं से जलते जग में इतने शीतल बहो कि जितना मलय पवन है। कवि कहते हैं कि हमारा जो प्रेमपूर्ण व्यवहार है, ये सारी विषमताएँ भले ही हो हमारे अंदर, इन विषमताओं से पीड़ित समाज को उसी प्रकार हमें ठंडक देनी है, शीतलता प्रदान करनी है, जिस प्रकार मलय पर्वत से आने वाली हवा गर्मी से राहत देती है। अब मलय पर्वत कहाँ है? हिमालय से आने वाली ठंडी हवा, जम्मू कश्मीर से आने वाली ठंडी हवा जो गर्मी से राहत देती है, इसी प्रकार से इन विषमताओं से पीड़ित समाज को हमें क्या करना है? शीतलता प्रदान करनी है। कैसे? अपने प्रेमपूर्ण व्यवहार से। I think आपको ये पैराग्राफ क्लियर हो गया होगा। ओके स्टूडेंट्स, चलिए आगे देखते हैं। लो अतीत से उतना ही जितना पोषक है। तो कवि कह रहे हैं लो अतीत से उतना ही जितना पोषक है। जीर्ण शीर्ण का मोह मृत्यु का ही द्योतक है। द्योतक होता है सूचक, पोषक होता है जितनी आवश्यकता है, जीर्ण शीर्ण होता है फटा पुराना। आगे क्या कह रहा है? तोड़ो बंधन रुके न चिंतन, गति जीवन का सत्य चिरंतन, धारा के शाश्वत प्रवाह में। शाश्वत होता है निरंतर, लगातार। तो इन पंक्तियों में कवि क्या कहना चाह रहे हैं? इन पंक्तियों में कवि यही कहना चाह रहे हैं बच्चों कि लो अतीत से उतना ही कि आप अपने अतीत से, जो पास्ट है आपका, उससे केवल अच्छी घटनाओं, अच्छी यादों को ग्रहण करो। क्यों? क्योंकि जो पॉजिटिव बातें होंगी, सकारात्मक बातें होंगी, वो हमारे भविष्य में हमारी मदद करेंगी। जबकि जो बुरी घटनाएं हैं, जीर्ण शीर्ण का मोह, फटे पुरानी चीज़ों के साथ जो मोह लगा रखा है पुरानी चीज़ों के साथ, बुरी घटनाएं जो हैं, बुरी घटनाएं हमें हमेशा क्या करेंगी? मृत्यु का द्योतक है, पीछे ले जाएंगी हमें हमेशा। वो हमारी मृत्यु का ही सूचक बनेंगी, वो हमारा विकास ही रोकेंगी। तोड़ो बंधन रुके ना चिंतन, कहते हैं इसलिए तुम्हें ये बंधन तोड़ देने हैं। चिंतन नहीं रुकना चाहिए, चिंता करनी मत छोड़ो, सोचना मत छोड़ो, चिंता मत सोचना मत छोड़ो। तुम्हारे सोचने में कमी नहीं आनी चाहिए, नए नए विचार जो तुम सोचना है उसमें कमी नहीं आनी चाहिए, क्योंकि अगर वो कमी आ गई सोचने में तो तुम्हारा विकास तो वैसे ही रुक जाना है। गति जीवन का सत्य चिरंतन धारा के शाश्वत प्रवाह में, तो कवि यही कह रहे हैं, इन नक, हर नकारात्मक बंधनों को तोड़कर हमेशा अपने जीवन पथ पर अग्रसर हो, क्योंकि गति और परिवर्तन ही बच्चों जीवन का शाश्वत सत्य है। क्योंकि गतिमान जीवन ही लाइफ में कुछ कर पाएगा, अदरवाइज कुछ नहीं होगा। तो हमें क्या करना है, अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए खुद को गतिमान रखना है। <clears throat> आगे देखते हैं, इतने गति में बनो कि जितना परिवर्तन है। वही बात आ गई, जैसे कवि ने कहा कि पास से सबक लेने चाहिए, और सबक भी ऐसे जो आगे बढ़ने में मदद करें। तो इसलिए इतना गति में बनो, इतना परिवर्तनशील बनना चाहिए हमें आगे बढ़ने के लिए कि जितना परिवर्तन है, परिवर्तन की परिभाषा ही बन जाए हम। इस प्रकार हमें आगे बढ़ना है। चाह रहे हम उस धरती को, चाह रहे हम इस धरती को स्वर्ग बनाना, अगर कहीं हो स्वर्ग उसे धरती पर लाना। कवि कहते हैं कि हम क्या चाह रहे हैं कि धरती को स्वर्ग जैसा सुंदर बनाएं, तो कैसे बनेगी? बातों से थोड़ी बनती है धरती सुंदर। धरती को स्वर्ग की तरह अगर सुंदर बनाना है ना, तो हमें पहले अंदर क्या करना पड़ेगा, हमें बुराइयों को मिटाना पड़ेगा। अपने अंदर जितनी भी बुराइयां ना उन्हें मिटाना पड़ेगा और अच्छाइयों के साथ समझौता करना पड़ेगा। इसी समाज में अपनी सुंदर कल्पनाओं को साकार रूप देना होगा हमें, अगर हमें धरती को स्वर्ग जैसा सुंदर बनाना है तो। अगर हमें इस धरती को स्वर्ग बनाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, जो भी हम सोचते हैं ना पूरे दिन में, कल्पना कर लो हमारा देश भी अमेरिका की तरह प्रगति करे, तो हमें उसे साकार रूप देना होगा। सकारात्मक दृष्टिकोण के साथ आगे बढ़ना होगा, हमें अपनी बुराइयों का त्याग करना होगा, एक सुंदर समाज का, एक सुंदर समाज का निर्माण करना होगा और उसकी नींव मजबूती से रखनी होगी हमें। और इसके लिए कवि कह रहे हैं कि सूरज चांद चांदनी तारे सब हैं प्रतिपल साथ हमारे, दो कुरूप को रूप सलोना। इतने सुंदर बनो कि जितना आकर्षण है।
तो कवि कह रहे हैं हमारे इस नेक काम में कि धरती को सुंदर बनाने, स्वर्ग जैसा बनाने के लिए इस नेक काम में हमारे साथ कौन कौन है भाई? सूरज है, चांद है, चांदनी है, तारे हैं, ये सब हमारे साथ हैं। कुल मिलाकर अगर हम देखें तो पूरी प्रकृति हमारे साथ है, हम अकेले नहीं हैं। ये प्रकृति इस युग निर्माण में हमारे साथ है, हमारा साथ निभा रही है। दो कुरूप को रूप सलोना, कहते हैं कुरूप क्या होता है? बुरा रूप। तो कवि कहना चाह रहे हैं द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी जी कि हमें इस कुरूप धरती को सुंदर रूप देना है, है ना। और ऐसा सुंदर रूप जितना आकर्षण है कि जिस प्रकार किसी आकर्षक चीज की तरफ हम आकर्षित होते चले जाते हैं, उसी तरह हमें भी आकर्षण का केंद्र बनना चाहिए। तो इस कार्य में खुद को इस प्रकार झोंक देना चाहिए, हमें इतना सुंदर बना देना चाहिए इस कार्य को खुद को झोंक कर कि आकर्षण की परिभाषा भी हम स्वयं ही बन जाएं, कि लोग देखें हमें कि वाकई क्या बंदा है ये, क्या आदमी है ये। कविता समझ में आई बच्चों आपको? बहुत ही इजी कविता थी और बहुत ही अच्छे भाव थे कवि के। चलिए आगे शब्दार्थ हैं, उसके बाद अभ्यास कार्य है आपका। अभ्यास कार्य में पूछा गया हमें कितना ऊंचा उठना चाहिए बच्चों। तो हमें कवि ने यही बताया इस कविता के माध्यम से कि हमें नवीन मौलिक विचार लाने चाहिए अपने अंदर, आसमान के जितना ऊंचा उठना चाहिए, क्योंकि आसमान से पूरी दुनिया एक जैसी दिखती है। और भेदभाव से भरे इस संसार में हमें कैसे रहना चाहिए? समानता के भाव से रहना चाहिए। कवि ने हमें कितना गति में बनने को कहा, इतना गति में बनो कि परिवर्तन की परिभाषा ही बन जाए हम। इस कविता से बच्चों आपको क्या शिक्षा मिलती है कि अभी कभी भी हार नहीं माननी है। और प्रस्तुत कविता किस कवि द्वारा रचित है? द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी द्वारा। प्रस्तुत कविता में ऊंचा उठने का अर्थ क्या है? जाति, धर्म, संप्रदाय, इन सब संकीर्णताओं से यानी कि नीचता से ऊपर उठिए। अगर कहीं हो स्वर्ग, इस वाक्यांश का अर्थ स्पष्ट कीजिए। अगर कहीं हो स्वर्ग अर्थात ऐसा स्थान जहां पर किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं किया जाता, ऐसा ही स्वर्ग इस धरती को भी बनाना है हमें। दुनिया को एक दृष्टि से देखने के लिए कवि क्यों कह रहे हैं? ताकि मानव मन में व्याप्त जो भी भेदभाव की भावना है वो खत्म हो जाए फटाफट से। शीतल बहने से आप क्या समझते हैं बच्चों? शीतल बहने से अभिप्राय होता है शांत बने रहना, निर्मल बने रहना। परिवर्तन के समान गति में बनने का अर्थ क्या है कि जिस तरह परिवर्तन सदैव होता है, चेंजेस होते रहते हैं, उसी तरह हमें भी सभी बंदरों को तोड़कर हमेशा आगे बढ़ते रहना है, क्योंकि आगे बढ़ना ही तो जीवन है। हमें मल्ले पवन के समान कैसा रहना चाहिए? शीतल। जीवन का सत्य है परिवर्तन। हम उस धरती को क्या बनाना, इस धरती को क्या बनाना चाहते हैं? स्वर्ग बनाना चाहते हैं। आगे क, ख, ग और घ के आंसर मैंने नीचे आपको रिटर्न में दे दिए। पंक्तियों का भावार्थ वही है जो अभी कविता समझाई है मैंने आपको, ठीक है। क का आंसर भी दे दिया, ख का भी दे दिया, ग का भी दे दिया और घ का भी दे दिया है। उसके बाद पर्यायवाची शब्द हैं बच्चों भाषा ज्ञान में। प्रवाह का बहाव और प्रवाहशील, गगन का आकाश और नभ, दृष्टि का अक्ष और चक्षु, चांद, चंद्रमा, चंदा, पवन, हवा और वायु। उसी प्रकार विलोम शब्द हैं, शाश्वत का अनित्य है, रोशनी का वृष्टि है, गतिमय का स्थिर है, आकर्षण का विकर्षण है, अतीत का वर्तमान है, समता का विषमता है, मोह का द्वेष, निर्मोह भी लिख सकते हैं, परिवर्तन का अपरिवर्तन। उसके बाद शब्दों को शुद्ध करके लिखना था तो शब्दों को शुद्ध करके लिख दिया गया है स्टूडेंट्स।
उसके बाद आपको अगला क्वेश्चन है वाक्य प्रयोग करना था। वाक्य प्रयोग आप अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आता है वाक्य प्रयोग या डिफिकल्ट लगता है तो आप क्या कर सकते हैं बेटा, आप अपने अकॉर्डिंग वाक्य बना सकते हैं, ठीक है। द्योतक का मैंने वाक्य बनाया है, केरल के लोगों द्वारा प्रदर्शित उत्साह का द्योतक है। चिरंतन मल्लिक जी चिरंतन सत्य के फेर में नहीं रहते, ठीक है। एक ऊपर बेटा विलोम शब्द आया था रोशनी का, वृष्टि लिखा है मैंने। अभी मैं आपको बताऊं तो आपके टीचर अगर रोशनी का अंधेरा कराएं तो वो भी सही है बच्चे, वृष्टि की जगह आप अंधेरा कर लीजिएगा यहाँ पर, विलोम शब्द रोशनी का अंधेरा, ठीक है। उसी प्रकार आगे वाक्य प्रयोग चिरंतन, पोषक, ज्वाला और प्रवाह का है। अगर आप अपने इजी वर्ड में लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं, ठीक है। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना तो बनता ही है, ताकि आपकी अध्यापिका जल्दी ही सेकंड चैप्टर लेकर आपके सामने प्रस्तुत हो। और अगर भाई बहन सेवन एट क्लास में पढ़ते हैं तो प्लीज उन्हें बताइए कि इस चैनल पर फुहार बुक अपलोडेड है। Okay students, good bye.